दोस्तों अगर धर्म गरंतों की माने तो बुरे कर्मों का फल हमेशा बुरा ही होता है फिर वो इनसान हो या फिर भगवान अब माता सीता को ही देख लीजिये उनके एक बुरे कर्म की वज़ा से उन्हें अपने पती श्री राम से गरभा वस्था में अलग होना पड़ा था जिसकी वज़ा था सिर्फ एक तोता इस घटना का जिक्र रमयाड में पढ़ने को मिलता है बता दे कि दरसल रमयाड कई पर पड़ी यह तोते भगवान राम और शीता के बारे में कुछ बाते कर रहे थे मादा तोता कहने लगी कि अयोध्या के राजकुमार बहुत ही प्रतापी राजा होंगे उनका बिवाह माता सीता से होगा यह बाते सुनकर सीता का ध्यान उन्तोतों पर चला गया उन्होंने सक्षियों की मदद से उन्हें पकड़ लिया फिर प्यार से अपने भविशे की और भी जानकारी पूछी तोता ने बताया कि वह पहले महर्शी बालमिकी के आस्रम में रहते थे वहीं उन्होंने राम और शीता के बारे में पता चला था यह सुन सीता जी बोली तुम लोग जिस जनक पुत्री सीता की बात कर रहे हो वह मैं ही हूँ किरपया मेरे और राम के बारे में और भी बाते बताएं इस पर नर्व तोता बोला हे सीता मा आपकी विवाह आयुध्या के राजा दसरत के जेश्ट पुत्र राम के साथ होगा आपकी जोड़ी तीनों लोखों में सबसे नयाब होगी तोतों ने सीता को और भी कई सारी बाते बताई तोते की भविशवारी से खुस होकर सीता ने कहा कि यह तोते मेरे पास ही रहेंगे ताकि मैं इनसे सब कुछ जान सकूं इस पर तोता बोला हम तो पक्षी हैं हमें आजाद उर्णा पसंद है पिंजरे में जुदा होने का बियोग सहन नहीं कर पाएगी उसे भी मेरे साथ जाने दें जबकि तोते की यह याचना सीता माने ठुकरा दी उन्होंने मादा तोते को अपने पास ही रखना चाहा इस बात से नाराज होकर मादा तोते ने सीता जी को श्राप दिया और कहा कि जिस तरह से होना पड़ा रहा है ठीक वैसे ही तुम्हारा हाल होगा यह बोल मादा तोते ने अपने प्राण त्याग दिये फिर अगले जन्म में वही तोता एक धुबी बना जिसने माता सीता के चरित्र पर उंगली उठाई थी उसके बाद भगवान राम ने सीता को गर्भा वस्ता के दौरान ही त्याग दिया था ऐसे में मा सीता को लव कुष को अकेला ही पालना पड़ा था तो दोस्तों हमारे द्वारा इस वीडियो में बताई गई जानकारी के बारे में आप लोगों की क्या राय है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और भी कई सारी ऐसे रोचक और दिल्चस्प खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल देली न्यूज को सब्सक्राइब जरूर करें